जय भोलेनाथ जी, जय माता जी। स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगी कि ज्वार, आप अपने ज्वार जो है अच्छे हरे भरे कैसे उगाएं। ज्वार आप खेतरी जो नवरात्रों में बोते हैं उसको उगाने की आपको बहुत छोटी सी सरल अच्छी विधि आपको बताऊंगी मैं, क्योंकि उसके बारे में बहुत से कमेंट्स आ रहे थे। मैंने पहले भी खेतरी की वीडियो डाली थी जिसमें खेतरी को अगर ख़राब हो जाती है तो कैसे सही करना और खेतरी से कैसे पता चलता है कि हमारे नवरात्रे कैसे चल रहे हैं, माता रानी स्वीकार कर रही है या नहीं कर रही है। तो उसी में इस बारे में बहुत से प्रश्न आए थे। तो ये छोटी सी वीडियो में ही आपको आसान तरीके से खेतरी को उगाना बताएंगे, जिसमें आपकी खेतरी बहुत अच्छी हरी भरी उगेगी और बिल्कुल भी आपकी जो है खेतरी ज्वार ख़राब नहीं होंगे। नवरात्रे आ रहे हैं, आप सभी को पता है, तो माता रानी सबकी इच्छाएं पूरी करे, सबके लिए अच्छे नवरात्रे आए। ये नवरात्रे बहुत शुभ आ रहे हैं क्योंकि नवरात्रे बढ़कर आ रहे हैं, पूरे दस दिन आ रहे हैं। जब भी नवरात्रे घटते हैं उन्हें अशुभ माना जाता है और बढ़ते नवरात्रे, पूरे नवरात्रे बहुत शुभ होते हैं। तो जो भी नवरात्रों में पूजा करेंगे या नवरात्रों के व्रत रखेंगे वो बहुत ही शुभ फलदायी हैं इस बार। तो अगर आप भी नवरात्रे रखते हैं तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा, आपके नवरात्रे भी शुभ रहें। इस बार माता की जो सवारी है वो हाथी पर आ रही है और बहुत शुभ फल लेके आ रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं ज्वार के बारे में। इससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। जब आप माता की खेतरी बोओगे, ज्वार आपने उगाने हैं, सबसे पहले आपने मिट्टी जो लेनी है वो मिट्टी छान कर लेनी है। मिट्टी को अच्छी तरह छान लीजिए। मिट्टी में हल, हल्का सा अगर रेत हो, मिट्टी हो, उसे इतनी अच्छी तरह छानना है कि उसमें कोई भी गुठली ना हो, कोई भी उसके जो मोटे हो वो होते हैं वो आपने पूरी तरह से तोड़ देने हैं या तो निकाल देने हैं। छान के एकदम बारीक मिट्टी कर लेनी है। जैसे आपको दिख भी रहा है तस्वीर में, इस पिक्चर में, मिट्टी को पहले छान के अच्छे से बारीक कर लेना है। फिर आपने वो कोई भी बर्तन जिसमें आप ज्वार बोते हो या आप खेतरी उगाना चाहते हो उसमें आपने मिट्टी को बिछाना है। जो आपने ज्वार बोने हैं पहले उनको आप थोड़ी देर के लिए पानी में सोख करके रखेंगे, पानी में भिगो के रखेंगे। ये आप रात को भी रख सकते हैं, नहीं तो दो तीन घंटे इनके लिए बहुत है। दो तीन घंटों के लिए भी अगर आप इनको भिगो कर रख सकते हैं तो बहुत है इनके लिए। आप इनको भिगो भिगो कर रखोगे, उगाने से पहले आप इनको थोड़ी देर पहले निकाल के किसी भी बर्तन में सूखे अच्छे साफ कपड़े में आप इनको फैला कर रख दीजिए ताकि इनमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सारा निकल जाएगा।
इनको बिछाकर आप रख दीजिए। फिर आपने जिस बर्तन में भी उगाने हैं ज्वार, उसमें आप ये छानी हुई अच्छी तरह से जो आपने पतली कर ली हुई है मिट्टी, इसमें कोई गुठली नहीं होनी चाहिए, ध्यान आपने ये रखना है। और इसको आपने बर्तन में फैलाना है अच्छे से अपने हाथों से और उसके ऊपर आपने ये ज्वार हल्के हाथों से बिखेरने हैं। ये मिट्टी आप इसके ऊपर नहीं डालोगे, उलट पलट करके बीच में नहीं करोगे, बस थोड़ी सी और एक्स्ट्रा जो है आपने छान कर रखी हुई है साइड में, वो इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी आपने बिखेरनी है। बहुत ज़्यादा गहरे इनको नहीं करना है, उलट पलट करके बीच में भी ज्वार को नहीं करना है, जिसके कारण हमारी खेतरी सही ढंग से नहीं उगती है। तो बहुत सिंपल सा तरीका है। आपको अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। स्वास्तिक ज़रूर बनाना है इस पर बाकी अपनी मन की श्रद्धा होती है, माता रानी के प्रति प्यार होता है, बस ये थोड़ी सी हमें इसमें पूजा में या इन कामों में हमें देखभाल के काम करना होता है। बाकी मन में श्रद्धा हो तो माता रानी सब ठीक करते हैं। सबके लिए नवरात्रि शुभ हो, माता रानी सबकी इच्छाएं पूर्ण करें। जय माता दी ज़रूर लिखिएगा कमेंट में।